MJY zero zero one पाठ्यक्रम का क्वेश्चन है, संस्कृत वांग्मय से आप क्या समझते हैं? संस्कृत भाषा के उद्भव तथा विकास पर विस्तार से प्रकाश डालिए। संस्कृत विश्व की प्राचीनतम भाषा है। ऋग्वेद को यूनेस्को ने विश्व का प्राचीनतम ग्रंथ माना है। भारत के प्रत्येक क्षेत्र में अलग अलग वातावरण, भोजन, वस्त्र व आवास व्यवस्था रही है। फिर भी भारतवर्ष एक है और इसका सबसे मुख्य कारण संस्कृत भाषा में निबद्ध इसकी संस्कृति है। संस्कृत और संस्कृति को भारतवर्ष में पृथक नहीं किया जा सकता, जो कि सभी भाषाओं की जननी है। भारतवर्ष के सभी क्षेत्रों में गुरुकुलों में सभी प्रकार की विद्याओं का अध्ययन संस्कृत में होता था, जैसे गणित शास्त्र, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, चिकित्सा शास्त्र, वास्तुशास्त्र, अर्थशास्त्र आदि। ये सभी शास्त्र संस्कृत भाषा में पढ़ाए जाते थे। सभी शास्त्रों की रचना भी संस्कृत भाषा में हुई है। आज यह भाषा आज भी विश्व की सबसे अधिक शुद्ध और वैज्ञानिक भाषा मानी जाती है। संस्कृत में सबसे विश्व का सबसे बड़ा शब्दकोश है। किसी भी सभ्यता के इतिहास इतने विपुल साहित्य का भंडार प्राप्त नहीं होता। यह भाषा जैसी बोली जाती है वैसी ही लिखी जाती है, वैसी ही समझी जाती है। नाभि से प्रारंभ करते हुए होठ तक प्रत्येक मांसपेशी का प्रयोग करते हुए अधिकतम संभव उच्चारणों का प्रयोग इस भाषा में किया जाता है, जो कि विश्व की किसी और भाषा में देखने को नहीं मिलता। इस भाषा में इसी भाषा ने आज तक भारत की संस्कृति की रक्षा की है। संस्कृत शब्द का प्रयोग उस भाषा के लिए किया गया है जो लगभग चार हजार वर्षों से अनवरत भारत में प्रचलित है और जिससे इस देश की बहुसंख्यक भाषाओं का विकास हुआ है। इसे देवभाषा, अमर भारती, गीर्वाण वाणी भी भी इत्यादि इत्यादि नामों से भी विभूषित किया गया है। संस्कृत भाषा में इतना विपुल साहित्य है कि इस दृष्टि से यह सभी प्राचीन व अवाचीन भाषाओं से आगे है। संस्कृत का प्राचीनतम रूप ऋग्वेद की ऋचाओं में मिलता है। यद्यपि उस युग में इसको संस्कृत नहीं कहते थे, इसका संस्कृत नाम वैदिक युग के अवसान के बाद साहित्यिक रूप में विकसित होने पर पड़ा। संस्कृत से संबंध और विकसित भारत की सभी भाषाओं को आर्य भाषा कहते हैं। संस्कृत प्राचीन यूरोपीय तथा ईरानी भाषाओं की सगी बहन है। इस तथ्य की खोज 18वीं शताब्दी के अंत में हुई और इसके समर्थन में पूरी 19वीं शताब्दी को यूरोप के भाषा शास्त्रियों ने लगा दिया। उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य तक यह मत स्थिर हुआ कि ये सारी भाषाएं एक ही परिवार की शाखाओं के अंतर्गत है और इस परिवार को भारोपीय भाषा परिवार, Indo European family of language कहा जाता है। और इस परि, भारोपीय परिवार के दो वर्ग हैं, केंतुम तथा शतम। केंतुम वर्ग के अंतर्गत, केंतुम वर्ग के अंतर्गत छह शाखाएं हैं, ग्रीक, इटालिक, जानिक, केल्टिक, तोखारी और हिती। और शतम वर्ग में भारत ईरानी, बाल्टोस्लाविक, आर्मेनियन और अल्बानियन, ये चार शाखाएं हैं। भारत ईरानी वस्तुतः दो शाखाएं हैं जिन्हें आर्य शाखा के संयुक्त नाम से, भारत ईरानी वस्तुतः दो शाखाएं जिन्हें आर्य शाखा के संयुक्त नाम से बोला जाता है। तो भारतीय आर्य, इंडो आर्यन और ईरानी, ईरानियन आर्यन। तो भारतीय आर्य, भारतीय आर्य शाखा जो है का इतिहास इतिहास भाषा शास्त्रियों के अनुसार चार हजार वर्षों का इतिहास है, चार हजार वर्ष पुराना इतिहास है, जिसमें वेद से लेकर आधुनिक युग तक की भारतीय आर्य भाषाएं व्यवस्थित है। इस शाखा के विकास को तीन चरणों में बांटा जाता है। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, ओल्ड इंडो आर्यन, 2000 ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक का समय। मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा, मिडल इंडो आर्यन, 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व। नव्य भारतीय आर्य भाषा, मॉडर्न इंडो आर्यन, आफ्टर 1000 ईस्वी। सो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा इस इस आ, काल में वैदिक या संस्कृत का सार्वजनिक प्रयोग होता था। इनमें साहित्यिक रचनाएं भी मौखिक या लिखित लिखित रूप से थी और इसे दो चरणों में कह सकते हैं हम, वैदिक युग और लौकिक संस्कृत युग। लोक वैदिक युग में क्रमशः वैदिक मंत्रों, ब्राह्मणों, ग्रंथों, आरण्यकों, उपनिषदों और वेदांगों का विकास हुआ था। और लौकिक संस्कृत युग में भाषा, संस्कृत इस युग में भाषा कही जाती थी। यास्क और पाणिनि दोनों ने ही इस युग की भाषा, इस युग की भाषा को संस्कृत के रूप में अभिहित किया है। फिर आते हैं मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा, मिडल इंडो आर्यन भाषा। इस काल में भाषा की एकरूपता नष्ट होने लगी थी और इसके क्षेत्रीय रूप प्रकट हो गए थे। इसे तीन स्पष्ट चरणों में विभक्त किया जा सकता है। प्राचीन प्राकृत तथा पाली। जैन धर्म के प्रवर्तक वर्धमान महावीर ने प्राकृत में और बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध ने पाली में अपने धर्मोपदेश दिए थे।
फिर साहित्यिक प्राकृत, भारत के आर्य भाषी क्षेत्रों में अनेक प्राकृतों का विकास इस काल में हुआ। और अपभ्रंश, विभिन्न क्षेत्रों की प्राकृतों की सहज विकृति के रूप में क्षेत्रीय अपभ्रंश भाषाओं का विकास इस युग में हुआ। फिर आते हैं नव्य भारतीय आर्य भाषा, मॉडर्न इंडो आर्यन लैंग्वेज। इस 1000 ईस्वी से अपभ्रंश के क्षेत्रीय भेद आधुनिक आर्य भाषाओं के रूप में बदलने लगे। सो आधुनिक आर्य भाषाएं थी गुजराती, मराठी, राजस्थानी, पंजाबी, सिंधी, डोगरी, नेपाली, हिंदी, मैथिली, बंगला, उड़िया तथा असमिया प्रमुख नव्य भारतीय आर्य भाषाएं हैं। इनमें कुछ भाषाओं में प्राचीन साहित्य उपलब्ध है जो 1000 ईस्वी के आसपास ही प्रारंभ हुआ था। सो नव्य आर्य भाषाओं के युग में जन भाषा और संस्कृत के बीच एक खाई सी बन गई जो कि क्रमशः चौड़ी होती गई। सो संस्कृत के अनेक विकृत रूपों में विभक्त होने के भय से इसे व्याकरणिक सिद्ध स्थिरता प्रदान की गई, जो कि जिसका श्रेय पाणिनि को जाता है। और इसके व्याकरणिक इसके व्याकरण रूप से इसको सार्व सार्वत्रिक मान्यता मिल गई और संस्कृत का मानदंड पाणिनि के नियमों से निर्धारित होने लगा। Thank you.